Hello guys, welcome back to another video. और देखिए, इस वीडियो पे जिस स्टॉक के बारे में मैं बात करूंगा, इनका बिजनेस मॉडल कुछ ऐसा है जिसके वजह से हमने आपको कहा भी है कि अगर आपने इसमें दो हज़ार रुपये का एक इन्वेस्टमेंट करते हैं, 2000 का एसआईपी करते हैं, तो शायद आप इतना कॉरपोरेट खड़ा कर लीजिएगा जितना आपने सपने में भी नहीं सोचा होगा। जी हाँ, स्टॉक की कहानी कुछ इस कदर से है। और देखिए, स्टॉक बहुत पुराना नहीं हुआ, लेकिन इसके काम को देखते हुए मुझे ऐसा लगा कि आपके सामने स्टॉक को ज़रूर प्रेजेंट करूं। वो अलग बात होगी कि आप इसमें कितने पंक्चुअलिटी से आप इसमें पैसे लगा पा रहे हैं और किस हिसाब से आप इस पे अपने आप को देख रहे हैं। बिकॉज़ स्टॉक की कहानी कुछ ऐसी रही कि ये स्टॉक लिस्टिंग के बाद रुका ही नहीं। स्टॉक में स्टॉक में जो कहानी चली वो कहानी मैं आपके साथ क्या बयां करूं, मैं आपको मैक्सिमम चार्ट स्ट्रक्चर दिखाता हूं। देखिए, स्टॉक जब आया था बाज़ार पे, इसके बाद सबसे ज़्यादा उस टाइम का सब्सक्रिप्शन वाला ये स्टॉक था। और ये कहानी देखिए, इसकी लिस्टिंग गेन भी होती है ऑलमोस्ट 80 टू 90 परसेंट के आसपास में। स्टॉक पे फर्दर करेक्शन आता है, डिप आती है मार्च 2020 में, और उसके बाद देखिए कंपनी में क्या क्या ज़बरदस्त रैली देखने को मिली है। इसकी वजह क्या है? इसकी वजह है कंपनी का अपना पोटेंशियल। और अपने पोटेंशियल और अपने दम पे इस स्टॉक ने क्या किया है, पैसे निकाल के दिए हैं लोगों को। और बिकॉज देखिए बिलीवनेस, इसीलिए कहता हूँ किसी भी स्टॉक का बिजनेस मॉडल बहुत ज़बरदस्त, बहुत ज़रूरी है आपको समझना। जब इसके बिजनेस मॉडल को आप समझ जाएंगे तब आपको समझ में आएगा कि ये कंपनी लॉस में गई नहीं, इवन कोविड नाइन्टीन हो, lockdown हो, चाहे कुछ भी हो, इस कंपनी का प्रॉफिट सेफ था। क्यों सेफ था अब मैं आपको नाम बताता हूँ। मैं बात कर रहा हूँ none other than Central Depository Services Limited. मैं सीडीएसएल की बात कर रहा हूँ। ये सीडीएसएल आपको पता होना चाहिए सेंट्रल डिपॉजिटर क्या है। एनएसडीएल और सीडीएसएल ये दोनों आप अगर डीमैट अकाउंट खोल के रखें हैं तो या तो आपको एनएसडीएल से मैसेज आता होगा या फिर सीडीएसएल से मैसेज आता होगा। ये दोनों डिपॉजिटरी है, जो भी आप माल खरीदते हैं और होल्ड पे रखते हैं ये जाता कहाँ, सीडीएसएल के पास में जाता। अगर आपका ब्रोकरेज सीडीएसएल के साथ टाइप किया हुआ तो सीडीएसएल के पास जाएगा या फिर एनएसडीएल के पास में जाएगा। ये डिपेंड करता है आपके जो ब्रोकर हैं उस ब्रोकर ने किसके साथ अपने आप को टाइप कर रखा है। अब बताइए, आप यहाँ पे आप पढ़ भी सकते हैं, देख लीजिए सिक्योरिटी डिपॉजिटर है, Central Depositor as a security depositor in India. The company offer services for the range of the clients such as depository participants, other market capital intermediaries, कॉरपोरेट कैपिटल मार्केट इंटरमीडिएट्स और इंश्योरेंस कंपनीज़ को भी ये प्रोवाइड करवाती है। यही सर्विस जो मैं आपके पास शेयर कर रहा हूँ। आपने कभी अगर गौर नहीं किया तो ज़रूर गौर कीजिएगा, आपको सी डी एस एल का नाम नज़र आएगा। आप बताइए, इनका बिजनेस कहीं पे रुका नहीं है। क्या आप lockdown पे ट्रेडिंग नहीं कर रहे थे? क्या स्टॉक मार्केट बंद था? नहीं। तो कहाँ से इनकी प्रॉफिट रुकेगी? इसीलिए ये ये आगे भी आने वाले टाइम में अभी आप मान के चल सकते हैं जितनी पॉपुलेशन स्टॉक मार्केट पे इन्वॉल्व है, आने वाले टाइम में इसका जो आकलन है वो बढ़ने वाला है। इस चीज़ का सर्वे अगर आप देखेंगे तो आपको पता चलेगा कि आने वाले 10-12 सालों 15 सालों में ये सर्विसेज बढ़ेंगी। और आपको पता होना चाहिए 2020 से 2021 के बीच में जिस हिसाब से डीमेट अकाउंट्स खोले गए हैं, इससे तो यही पता चलता है। लगभग 10 मिलियंस अकाउंट्स आप मान के चल सकते हैं कि डिफरेंट डिफरेंट ब्रोकरेज, ब्रोकरेज के पास में ये डीमेट अकाउंट ओपन हुआ है। देख लीजिए स्क्रीन पे कुछ आपके पास खबरें आ रही हैं। Numbers of new demat accounts in F I twenty one touch record high. जी हाँ, रिकॉर्ड हाई पे पहुंचा 2021 में ये डीमेट अकाउंट की जर्नी। देख लीजिए यहाँ पे amid Covid volatility stock market infused of Covid nineteen related uncertainty में new retail investors ventures into the trading and investments. Data from the security exchanges board of SEBI saw, यही चीज़ बताया जा रहा है। Demat account in the financial year 2020 to 2021 increase to a record high, record high पे पहुंचा। देख लीजिए, मैं किसी भी तरह की आपको कोई भी चीज़ें जब तक मैं पूरी तरीके से रीड नहीं करता हूं आपके पास नहीं आता हूं। 10 मिलियंस बिटवीन बिटवीन 2020 टू 2021। अब आप हमें बताएं कि बिजनेस मॉडल जानना स्टॉक का ज़रूरी है या नहीं है, ज़रूर कमेंट कीजिएगा। वीडियो कैसा लगा ज़रूर एक बार बोलिएगा। ये स्टॉक तो मैंने सेलेक्ट कर दिया, इसका कोई लेवल नहीं होगा because इस पे इन्वेस्टमेंट की बात आ रही है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि अगर आप इस स्टॉक पे 2000 का एसआईपी चलाते हैं तो आप एसआईपी किस हिसाब से कीजिएगा। देखिए 2000 का मतलब है कि आप, आप हर महीने इस स्टॉक का प्राइस है 1000 के आसपास में आप दो शेयर्स खरीद सकते हैं। एक टाइम ऐसा आएगा जब आप इसके एक ही शेयर खरीद पाएंगे। तो ऑलमोस्ट आप देख लीजिए 2000 का ये एसआईपी और 30% का सी ए जी आर मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये 50% का सी ए जी आर पिछले पाँच सालों में, पिछले तीन सालों में निकाल के दिया है। मैं ये नहीं कहता हूँ ये जैसे जैसे टाइम बढ़ेगा ये सी ए जी आर घटता जाएगा। मैं आपको कहता हूँ कि 25% सी ए जी आर भी इस स्टॉक ने निकाल के दे दिया तो आपके पैसे इतने हो जाएंगे कि आप सोच नहीं सकते हैं आने वाले 14-15 सालों में। जी हाँ, 25 का अगर सी ए जी आर आपको मिल जाए अगले 16 सालों में तो आपका ये 2000 का इन्वेस्टमेंट लगभग 50 लाख रुपए पे कन्वर्ट हो सकता है। और अगर आपने इसे 20 सालों के लिए होल्ड कर दिया और चला दिया किसी तरह से तो आप मान के चल सकते हैं कि ये स्टॉक आपको एक करोड़ रुपए से भी ज़्यादा का बना के दे सकता है। ऐसा कैलकुलेशन सीएजीआर के बेस पे हो रहा है। कंपनी को ट्रैक करते रहना होगा, कभी किसी तरह की कोई अगर बैड न्यूज़ आई तो फिर कोई भी नहीं बचा सकता, जैसा कि रिलायंस कम्युनिकेशन में आपने देखा। तो स्टॉक मार्केट है, आपको अलर्ट रहना होगा। जिस हिसाब से कंपनी अपना प्रॉफिट शेयर कर रही है पिछले कुछ सालों से, सिंस फ्रॉम 2008 आप 2010 तक का यहाँ पे डेटा है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे। 2008 से अगर मैं बात करूँ तो यहाँ पे डेटा है क्या नहीं, 2010 से डेटा है। प्रॉफिट देखिए किस हिसाब से बढ़ी है, 50 करोड़ की प्रॉफिट कंटिन्यूअसली बढ़ते बढ़ते 200 करोड़ तक पहुँच चुकी है, ऑलमोस्ट 4 टाइम्स। और बिजनेस कैसा है आपने समझ लिया, स्टॉक कैसा है समझ लिया। अब आपका काम बनता है स्टॉक को सिलेक्ट करने का। तो इतनी जानकारी के बाद में आपको यह परेशानी नहीं होनी चाहिए कि इस स्टॉक पे बनना चाहिए नहीं बनना चाहिए। कंपनी धांसू है, काम इनका रुकने वाला नहीं है, तो क्या हो सकता है, एक छोटा सा मिनिमम इन्वेस्टमेंट अगर आप चलाते हैं, आप लमसम पे जाते हैं, मतलब आप अगर एसआईपी नहीं भी करते हैं तो एक छोटा सा अमाउंट इस स्टॉक पे बनता है। बाकी देखिए मर्जी आपकी होगी, ना मैं आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र हूँ और ना ही मैं आपको ये कह रहा हूँ कि आप इस स्टॉक पे पैसे लगाएं या लगाएं। मुझे जो अच्छा लगता है वो मैं अपने व्यूअर्स के साथ शेयर करता हूँ, बस इससे ज़्यादा कुछ भी नहीं है। बहुत सारे लोग ऑलरेडी मार्केट में हैं, तो ज़रूर आप वॉच कीजिए, आपको अच्छा लगे तो स्टॉक पे बनिए, अदरवाइज़ स्किप कीजिए। आपने जहाँ पे पैसे लगा के रखे हैं वहीं पे संतुष्ट रहिए। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, thank you.